गेंगो बिटकोई चैनल सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन दवाईए लेटस क्रिप्टो अपडेट्स के लिए और इंडिया में अफसोस की बात एक और क्रिप्टो स्कैम निकल के सामने आया तो दोस्तों देखते रही है आज की क्रिप्टो तादा खबर दोस्तों न्यूज स्टाट करने से पहले अगर आप इस चैनल पर नए है और आपने अब भी तक गेंगो विटकोंस का चैनल नहीं सब्सक्राइब किया है तो सबसे पहला काम करिए चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कर लिजिए बेल नोटिफिक्शन आइकन भी दबा दिजिए ताकि आपको रेगोलर्ली क्रिप्टो से रिलेटेड हर चीज की जानकारी मिलती रहे तो दोस्तों आज की पहली न्यूज इंडिया से और इंडिया में एक बार फिर से एक और क्रिप्टो करन्सी का स्कैम निकल के सामने आया है पुलिस ने अरेस्ट कर दिये हैं कुछ कोईन तो दोस्तों मुंबई सूरत और गुजरात के कुछ हिसों में जाके मीटिंग करते थे लोगों को फसाते थे और लोगों को बोलते थे हमारे कौन में इन्वेस्ट करिये आपका पैसा डबल हो जाएगा दो महीने के अंदर अब जैसा कि हमेशा हिं स्कैम में होता है इ को इनके कॉइन में इन्वेस्टर थे उन्होंने कंप्लेंट फैल करी दोस्तों उमेश्च अंजयन ने खुद अपना लगबग एक करोड रुपे यहां पे इन्वेस्ट किया था तो दोस्तों बहुत दुख की बात है कि हर महीने कोई न कोई एक स्कैम निकल के आता है इंड जादा लगता है तो वह जेनरली क्रिप्टो करंशी के लिए एक नेगेटिव परसेप्शन बना लेते हैं तो दोस्तों मैं तो यहां पर यह कहूंगा कि यह पॉंजी टाइप स्कीम से मलम टाइप जो स्कीम से यह बहुत ही है सब का मॉडल एक ही होता है हमेशा यह प्रॉम करने वाले लोगों को तो हम नहीं रोक सकते पर अगर हम लोगों को एजुकेट कर पाएं और वो लोग अगर इंवेस्ट करना बंद कर दें सी स्कीम में तो अपने आप यह स्काम हो जाएंगे अब दोस्तों चलते हैं अपने अगली न्यूस पे और यहां पे क्रेग ने उनको रिस्पॉंस दिया और यहां पे लिखा my name is Dr. Craig Wright and under the pseudonym of Satoshi Nakamoto I completed a project I started in 1997 that was filed with the Australian Government in part under an OS industry project registered with the Department of Innovation as Black Net तो यहां पर उन्होंने straight away कहा है कि वो एक Satoshi Nakamoto नाम के pseudonym के under काम कर रहे थे अब दोस्तों यह पहली बार नहीं है जब Craig Wright ने ऐसा claim किया है 2015 December से यह claim कर रहे है 2015 December में पहली बार कहा था कि मैं Bitcoin का creator हूं और साथी साथ उन्होंने यह भी कहा था कि वो documentation तक दे सकते हैं इस claim को backup करने के लिए पर लोगों ने जब उनके ओपर doubt करना शुरू किया तो उन्होंने कहा कि जो initially Bitcoin wallet जो Satoshi Nakamoto का Bitcoin wallet कहा जाता है उससे वो कुछ coins Bitcoin move करेंगे ताकि लोगों को विश्वास हो जाएगा कि वो Satoshi Nakamoto है और उनके पास उस wallet की private key का access है बढ़ कुछ दिन बाद उन्होंने कहा कि वह ऐसा नहीं करेंगे अब क्यूंकि एक बार फिर से उन्होंने यह चीज क्लेम करिए कि वह Satoshi Nakamoto है तो फिर से यह चीज controversy में आ का मोटो हैं वह एथिरियम के भी काफी अगेंस्ट हैं और हमेशा एथिरियम की बुराय करते हैं यह उन्होंने कहा है अब दोस्तों इन स्टेटमेंट के बाद जाहिर सी बात है कि विटालिक बूतरिन भी क्रेग राइट को बिल्कुल भी support नहीं करते और यहां तक उन्हों बूतरिन कॉल राइट अफ्रॉड दूरिंगा साउथ कोरिन इवेंट एट विच बोथ वर एपेरिंग तो दोनों एक इवेंट में हिसा ले रहे थे और विटारिक बूतरिन ने सीधा सीधा क्रेग राइट को कहा कि आप फ्रॉड हो तो दोस्तों आपको क्या लगता है कि क साल से चीज को लटका रहे हैं अगर वह वाकिया में सटोशी नाका मोटो हैं तो क्यों नहीं बिटकोइन कुछ ट्रांसर कर देते सटोशी नाका मोटो की इनिशल वालेट से तो आप कैसे इसके बारे में नीचे कमेंट्स में अपनी राय जरूर दीजिए अब चलते हैं दो ह것도 ngay होती तो यहां पे भी केस लग लगा रहा है Chinese crypto mining पूल है इति का माइनिंग पूल है दोस्तों इसका नाम है पूलन और 20 विच जार ृसला मतला है दोस्तों एक शैनल डॉक को सकता है बित कोईन ऑब दोस्तों पूल दोन कोंग चोटा मोटा पूल नहीं है दुनिया का 4 लाइनिंग पूल है जिसमें ग्याना परसेंट ऑफ ग्लोबल हैश रिट है बिटकोइन का पर साथ लाग चालीज़ा डॉलर जो प्राइस बोला गया है वो दोस्तों एक सिंगल डारेक्ट प्राइस नहीं है वह एक रेंज का पार्ट है यहां पर सेवेंटी फॉर थाउजन से लेकर साथ लाग चालीज़ा डॉलर तक की रेंज दे दी है तो आप खुद ही देख सकते हैं दोस्तों यह कितनी बड़ी रेंज है कहां सेवेंटी फॉर थाउजन डॉलर और जो भी है सेवेंटी फॉर थाउजन भी अपने आप में एक बड़ी फिगर है और अगर टाइम की बात करें तो बोला गया है next round of bull run तो यहां पर कोई भी time frame specify नहीं किया गया है यहां पर सिर्फ बोला है कि जब भी अगला बुल रन आएगा तो minimum 74,000 से लेकर साथ लाग चारीस दो डॉलर तक बिटकोई का प्राइस पहुंच जाएगा तो काफी लूजली एंडड यह स्टेटमेंट है सिर्फ एक बड़ा सा नंबर यहां पर त्रो कर दिया गया है इसके पीछे कोई technical reason नहीं दिया गया है कोई भी चीज की backing नहीं करी गई है कोई time frame नहीं दिया गया है और एक बहुत ही बड़ी रेंज दे दी गई है अब दोस्तों इतना बड़ा नंबर यह पहली बार कोई prediction नहीं करी गई है इससे पहले दोस्तों आपको पता है कि कितनी सारी और predictions हो चुके हैं काफी बड़े-बड़े लोग जो predictions कर चुके हैं उन्होंने कितने बड़े-बड़े numbers और यहां पर थ्रो किये थे Winkle was twins ने कहा था कि 4 trillion हो जाएगा December में total market cap यानि कि जो Bitcoin का प्राइस है वह 4000 परसंट तक बढ़ सकता है उसके अलावा तो काफी बड़े-बड़े लोग काफी बड़े-बड़े प्रेडिक्शन कर चुके हैं पर असली में क्या होगा दोस्तों यह तो कोई नहीं जानता अब दोस्तों आपको क्या लगता है और आपकी खुद की गट फीलिंग क्या कहती है कि क्या Bitcoin का प्राइस इतना बड़ा नमबर अचीव करेगा के नहीं अपनी राय दोस्तों नीचे कमेंट्स में जरूर लिखिए तो दोस्तों यह था आज का क्रिप्टो न्यूज वीडियो उमीद है यह आपको पसंद आया होगा वीडियो को जरूर लाइक करें शेर करें चैनल को सब्सक्राइब करना मत बूल करें करेंगा क्तर का बूल करना मत औया थेटन का सब्सक्राइब के पकारइब करेंदा आया है यह वीडियो जह हम भोनी स्रेंटी दोस्तों काीम्त अविश् ऑच्ठान संदूर पर लो कि अनद्वना रूर एख वश्लurarब क्तर अबंड